नमस्कार, स्वागत है दोस्तों आपका हमारे चैनल सही ट्रेड में। दोस्तों आज हम एक ऐसे इंडिकेटर के बारे में बात करने वाले हैं जो कि एक बेस्ट इंडिकेटर हो सकता है अगर आप सही से इसको इस्तेमाल करें और हाईएस्ट एक्यूरेसी ये आपको दे सकता है। इस इंडिकेटर का नाम है MACD indicator. इसका फुल फॉर्म है moving average conversion and diversion indicator. बहुत सारे लोग इसे MACD के नाम से भी जानते हैं। तो चलिए देखते हैं किस प्रकार से इसे अप्लाई करना है और किस तरीके से इसके सिग्नल जनरेट होते हैं। हमने यहाँ पे रिलायंस का वन आवर का चार्ट ओपन किया है। ये इंडिकेटर आप किसी भी टाइम फ्रेम पे लगा के ट्रेड कर सकते हैं। पहले थोड़ा इंडिकेटर के बारे में जानते हैं कि किस प्रकार का इंडिकेटर होता है। MACD में क्या होता है, एक लाइन होती है यहाँ, जीरो लाइन कहते हैं जिसे, और इंडिकेटर उसके अप एंड डाउन में मूव करता है, जिससे हमें सिग्नल जनरेट होता है कि कहाँ पे बाय करना है और कहाँ पे सेल करना है। इस इंडिकेटर के साथ एक सिग्नल लाइन भी यहाँ पे मूव करती है जो उसके साथ ही आपको देखने के लिए मिलती है। तो चलिए देखते हैं किस तरीके से अप्लाई करते हैं और क्या इसे ट्रेड करने का तरीका है। आपको सबसे पहले यहाँ पे स्टडीज़ में जाना होगा। स्टडीज़ में आपको वहाँ पे इंडिकेटर के लिए सर्च करना होगा। जैसे कि हमने यहाँ पे पहले से डाल के रखा है MACD, आपको MACD सर्च करके वहाँ पे सिलेक्ट कर देना है। आपके सामने ये एक विंडो ओपन हो जाएगी। इसको आपको कुछ भी चेंजेस नहीं करने हैं, जो सेटिंग है वैसे ही सेटिंग यहाँ पे आपको रखनी है, डिफ़ॉल्ट सेटिंग पे रखनी है। यहाँ पे सिर्फ आपको एक चीज़ जानी है, MACD की जो लाइन है वो ब्लैक कलर की है और सिग्नल लाइन जो है वो रेड कलर की है। ये दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हमें यहाँ पे ध्यान में रखनी है। यहाँ से आपको डन कर देना है। जैसे ही डन करोगे आपको यहाँ पे नीचे MACD indicator chart पे लगा हुआ दिख जाएगा। MACD indicator के जो कैलकुलेशंस है वो किस तरीके से होते हैं, ये जो हमारी MACD की ब्लैक लाइन दिखाई दे रही है वो हमें मिलती है 26 दिन के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को हम 12 दिन के एक्सपोनेंशियल एवरेज से माइनस करते हैं। मतलब 26 दिन का एक्सपोनेंशियल एवरेज हम ले लेंगे और उसमें से 12 दिन का एक्सपोनेंशियल एवरेज हम माइनस कर देंगे तो हमें ये ब्लैक कलर की जो MACD की लाइन है उसका कैलकुलेशन मिल जाएगा। उसी के साथ अगर सिग्नल लाइन का आपको कैलकुलेशन करना है तो 9 पीरियड्स आप एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज कैलकुलेट करेंगे किसका, MACD लाइन का। मतलब 9 पीरियड EMA of MACD line आपको सिग्नल लाइन का कैलकुलेशन मिल जाएगा। इस तरीके से इसका कैलकुलेशन होता है। आपको डीप में कैलकुलेशन में जाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये बना बनाया आपको आपके zerodha के प्लेटफॉर्म पे या फिर अपस्टॉक के प्लेटफॉर्म पे मिल जाता है। उसके बाद इसे ट्रेड करने का कैसे तरीका है, थोड़ा सा हम बड़ा करेंगे यहाँ पे तो आपको दिखाई देगा। ये देखिए, यहाँ पे ट्रेड करने के लिए आपको क्या करना है, अगर आपको बाय सिग्नल जनरेट करना है तो आपको ये ब्लैक कलर की लाइन जो है, ब्लैक कलर की लाइन यहाँ पे रेड कलर के लाइन को अगर अपवर्ड डायरेक्शन में क्रॉस करती है तो यहाँ पे हमारा बाय सिग्नल जनरेट हो जाता है। तो यहाँ से आपको बाय कर देना है, लेकिन आपको तुरंत यहाँ पे बाय नहीं करना है क्योंकि क्या होता है कभी-कभी फेक सिग्नल आ जाता है और आपका वहाँ पे ट्रेड फंस जाता है।
तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे ये सिग्नल जनरेट हो गया है, उस कैंडल के ऊपर ध्यान देना है। जिस कैंडल के ऊपर सिग्नल आया है उसके कैंडल के नेक्स्ट कैंडल के ऊपर आपको वहाँ पे बाय पोजीशंस लेनी है। एक बार फिर से सुनिए, यहाँ पे जब भी ज़ीरो लाइन के नीचे MACD है और ज़ीरो लाइन के नीचे ब्लैक कलर की जो MACD लाइन है वो सिग्नल लाइन को ऊपर की तरफ क्रॉस करेगी, तब आपको बाय सिग्नल जनरेट हो जाएगा। जैसे कि यहाँ आप देख रहे हैं, जैसे ही ये क्रॉस हुआ है ये स्टॉक ऊपर जाने लग गया है यहाँ पे। लेकिन आप तुरंत यहाँ पे बाय करोगे क्या? नहीं, कभी-कभी यहाँ पे फेक सिग्नल हो सकता है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, जिस भी कैंडल ने यहाँ पे सिग्नल जनरेट किया है उस कैंडल को आप छोड़ दोगे, उस कैंडल की नेक्स्ट वाली कैंडल को आप वेट करोगे। मतलब यहाँ पे अगर जिस कैंडल ने सिग्नल दिया है उस कैंडल के हाई के ऊपर कोई कैंडल बन जाती है तो हमें यहाँ पे बाय कर देना है। जैसे कि हम यहाँ पे देख सकते हैं, हमें अगर देखना है तो हमें सिग्नल मिला है कुछ इस कैंडल पे, मतलब यहाँ पे थोड़ा सा हम बड़ा कर देते हैं। यहाँ पे इस कैंडल पे हमें सिग्नल मिला है तो हमें बाय कहाँ करना है, इस कैंडल के हाई के ऊपर। इस कैंडल के हाई के ऊपर आप जब भी बाय करोगे तो आपका अच्छा खासा बाइंग यहाँ पे हो जाएगा और आप वहाँ पे अच्छा खासा प्रॉफिट भी कमा सकते हो। उसके बाद आपको सेल करने के लिए, मतलब आप किसी पोजीशंस में बैठे हैं या फिर आपको इंट्राडे ट्रेडिंग में सेल करना है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको ज़ीरो लाइन के ऊपर, ज़ीरो के लाइन के ऊपर, ये जो ज़ीरो लाइन है इसके ऊपर अगर MACD दिखाई दे रहा है और ब्लैक कलर की लाइन जो है वो रेड कलर की लाइन को डाउनवर्ड डायरेक्शन में क्रॉस कर रही है, मतलब यहाँ पे डाउनवर्ड डायरेक्शन में अच्छा खासा क्रॉसिंग हो रहा है, उस क्रॉसिंग का सिग्नल जो भी कैंडल पे आएगा उस कैंडल को छोड़ देना है हमें, उस कैंडल पूरा वेट करना है, उस कैंडल के लो के नीचे जो भी कैंडल ओपन हो जाएगी वहां पे आपको आपकी शॉर्ट पोजीशंस बना लेनी है। तो इस तरीके से यहाँ पे आप इसे ट्रेड कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से यहाँ पे मिला है हमें रिजल्ट। ये देखिए यहाँ पे सिग्नल मिला, स्टॉक यहाँ से ऊपर चला गया, फिर जैसे ही यहाँ पे ऊपर चला गया यहाँ पे हमें क्रॉस का सिग्नल मिला, फिर स्टॉक नीचे आ गया, फिर यहाँ पे सिग्नल मिला, फिर थोड़ा सा ऊपर चला गया, यहाँ पे फिर से एक बार सिग्नल मिला है। तो ये क्या हो गया, थोड़ा सा फॉल्स सिग्नल हो गया क्योंकि यहाँ पे हमें थोड़ा सा डबल सिग्नल यहाँ पे मिल गया। तो इसको ट्रेड करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे बढ़िया तरीका है अगर इसमें आपको एक्यूरेसी अच्छी लानी है तो सबसे पहले आप यहाँ पे सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस अगर ड्रॉ करके रखोगे, मतलब यहाँ पे अगर हमने सपोर्ट ड्रॉ करके रखा कि यहाँ पे पहला सपोर्ट है इसकी वजह से ये सपोर्ट लेगा, और रेजिस्टेंस यहाँ पे अगर हमने ड्रॉ करके यहाँ पे रख, रख दिया, जैसे कि यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है और यहाँ पे एक सपोर्ट है, तो यहाँ पे आप का क्या हो जाएगा कि सिग्नल भी आ गया और सपोर्ट भी मिल गया। यहाँ पे आपको दो कंफर्मेशन आ गए, मतलब आपकी एक्यूरेसी है वो थोड़ी अच्छी हो गई, मतलब लगभग 80% या 90% तक आपकी एक्यूरेसी हो गई कि सपोर्ट पे है और सिग्नल भी दे रहा है, मतलब दो आपको सिग्नल मिल गए बाय करने के। वैसे ही यहाँ पे हमने एक रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन या फिर हॉरिजॉन्टल लाइन मार के रखी है, तो जैसे ही स्टॉक यहाँ पे आएगा तो आपको पता है कि यहाँ पे रेजिस्टेंस है और यहाँ पे सिग्नल भी आ गया, मतलब दो कंफर्मेशन आपको आ गए, यहाँ पे आप सेल कर सकते हो।
तो अच्छा तरीका यही है, MACD आप लगा दो, उसके बाद क्रॉसओवर देख लो, जिस भी क्रॉसओवर को कैंडल कर रही है उस कैंडल को छोड़ के अगर वो अपसाइड डायरेक्शन का क्रॉसओवर है तो उस कैंडल के हाई के ऊपर बाय कर दो, अगर वो डाउनवर्ड डायरेक्शन का क्रॉसओवर है तो उसके लो के नीचे आपको सेल कर देना है। और उसके साथ साथ आपको सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस भी ड्रॉ करना है। सपोर्ट रेजिस्टेंस ड्रॉ करने के लिए हमने एक वीडियो बनाया है, आप डिस्क्रिप्शन में जाके सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का वीडियो देख सकते हैं, उससे आपको पता चल जाएगा कि कैसे आपको सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस ड्रॉ करना है। तो ये था दोस्तों MACD के ऊपर पूरी डिटेल वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।